Bengaluru जाग तो चुकी है, ऑफ कोर्स थोड़ा सा देर से जागी है पर जागी हुई है भैया। साठ रन से इस मुकाबले को जीत जाती है और अभी भी नाम के आगे ई नहीं लिखा गया है, यानी कि एलिमिनेटेड जो मैंने अभी चेक किया टेबल, पॉइंट्स टेबल, उसमें सिर्फ मुंबई के सामने लिखा और क्यों किसी के सामने भी नहीं लिखा है। भाई क्या बात है। Bengaluru जीत जाती है, पंजाब हार जाती है और ऑफ कोर्स आज शाम का मुकाबला is Gujarat versus Chennai. Chennai अगर जीतती है तो फिर मुझे लग रहा है कि एक कदम तो फिर मतलब टॉप फोर में हो ही जाएगा ना कंफर्म, सही है ना। Chopra ji, cricket Chaupal in association with Probo में आप सभी का हाथ जोड़ के स्वागत है। आ, मैं बताऊंगा आज आपको कि अपनी ओपिनियन का इस्तेमाल कैसे करना और एक्चुअली उन लोगों से मिलवाऊंगा जो एक्चुअली मेरे लिंक के साथ जाके जीते भी हैं। और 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 before I move further, fantasy cricket अगर आप खेल रहे हैं तो Virat Kohli अपना कैप्टन थे यार, क्या बात है, ताली बजाओ, है ना बढ़िया।
Another milestone in the incredible Premier League.
ये कौन बोला बे?
मैं बोला ऑफ कोर्स। आपको पता है Virat Kohli के बाद किस इंडियन ने सबसे ज्यादा रन्स बनाए हैं आरसीबी के लिए?
हाँ, ये तो इजी है, इजी है, मिस्टर डिपेंडेबल राहुल द्रविड़।
सर इस साल डीके ने उनके रिकॉर्ड को पार कर दिया है। डीके बन गए हैं second highest Indian run scorer.
बहुत अपडेटेड है भाई ये, thank you, thank you very much, बहुत अपडेटेड है ये। आ, मैं थोड़ा सा ज़्यादा बिजी रह रहा हूँ तो I I okay well played D के, ऊपर वी के, नीचे डी के, बीच में सारी आरसीबी की team. That's been the story thus far. पर मैच अच्छा था, टॉस जीत लिया था, गेंदबाजी का फैसला कर लिया था और समझ में नहीं आया कि ना हरप्रीत बरार को खिलाया ना ही खिलाया कगिसो रबाडा को। और इन्होंने सोच लिया कि नहीं ये तो इनसे कुछ ना हो पाएगा, ये बड़े कमज़ोर से गेंदबाज हैं। हाउ वाई पता नहीं। Kohli ओपन करते हैं और आ, मतलब ऐसा लगा कि पंजाबियों ने पराठे खाए और उसको खूब सारा मक्खन लगा के फिर हाथ धोना भूल गए, क्योंकि इतने कैच कौन छूटता है यार, कौन छोड़ता है इतने कैच। मतलब एक के बाद, दो के बाद, तीन के बाद, चार के बाद, इतने कैच, हर बंदा कैच छोड़ रहा है, ईजी ईजी कैच छोड़ रहा है। अब इतने कैच छोड़ोगे तो क्या कहते हैं, मैच छोड़ोगे, क्योंकि Virat Kohli को एक जीवन दान दे दो ना अगर, तो आपका ना मतलब वो अगर आप बैंगन हो तो आपका भरता बना देता है। अगर आपने उनको दो जीवन दान दे दिए तो फिर seldom you live to tell the tale. और यही हुआ, मतलब कैच थे थोड़े से मुश्किल हुए होंगे, लेकिन कवर्स वाला कैच तो आसान था यार, मतलब that was a regulation catch, पीछे पकड़ के भी कैच तो पकड़ना चाहिए था, आ, नहीं पकड़ना है भैया। तो Kohli साहब बनाते हैं सैंतालीस गेंदों में बयानवे रन और एक सौ पचानवे के मतलब खूंखार स्ट्राइक रेट के साथ धर्मशाला की पहाड़ियाँ, मतलब सुपर कूल। Virat Kohli अपना इस मैच में पैसा वसूल, क्या बैटिंग की, ताली बजाओ मेरे साथ सारे मिलके, वेल डन Virat Kohli. उसके बाद डुप्लेसी और Will Jacks out हो जाते हैं, सडनली लगता है कि शायद कुछ बदलाव आएगा, पर रजत पाटीदार, पाटीदार की कहानी यह है कि जब जब रन बनाते हैं, इस बार तेईस बॉलों में पचपन बनाए दो सौ चालीस के नियरली स्ट्राइक रेट के साथ। He is been that kind of a player. जब जब खेलते हैं बीस बॉलों में पचास, तेईस बॉलों में छप्पन, तो उनका ना ये है कि इम्पैक्ट बहुत ज़बरदस्त रहता है। मतलब रजत पाटीदार वेरी वेरी असरदार बंदा, बड़ा ईमानदार, बड़ा अच्छा खेलता है ये। तो ये जब लेकिन फिर आउट हो जाते हैं ये, और जब ये आउट होता है तो जहाँ से ये छोड़ते हैं वहीं से क्रिस ग्रीन, नहीं क्रिस ग्रीन नहीं, क्रिस ग्रीन ऑफ स्पिन डालते थे, ये कैमरन ग्रीन है, कैमरन ग्रीन।
कैमरन ग्रीन आते हैं और 27 गेंदों में 46 ये भी बना देते हैं। और दूसरे एंड से तो अपना Kohli पिटाई कर ही रहा है नॉन स्टॉप, तो फिर कुल मिला के टीम पहुंच जाती है 241 के स्कोर पर, 241 फॉर 7, जिसमें 3 विकेट हर्षल पटेल, पर्पल पटेल ये कर लेता है काम ऐसे कुछ ना कुछ करके। शुरुआत में थोड़ा ठंडा था इनका सीजन, पर अब तो गर्मा चुका है। पर्पल कैप इन्हीं के सर पर है। 2 विकेट मिलती हैं क्या कावेरप्पा को। कावेरप्पा की गेंदों पर कैच पकड़ लेते तो पता नहीं 3-4 आउट कर देता, मतलब क्या बॉलिंग कर रहा था बंदा यार, well done, he was very very good. पर अर्शदीप सिंह 3 में 41, फिर महंगे, 3 में 50 सैम करन बहुत महंगे। और भाई वही है ना कि अगर आप पे हुआ है खर्चा तो फिर होगा चर्चा, तो सैम करन की भी वही स्टोरी है। बैटिंग करने के लिए जब आते हैं तो फिर वो शुरुआत अच्छी होती नहीं है। स्वप्निल सिंह फट से करके प्रभसिमरन को आउट कर देते हैं और थोड़ी देर तक जॉनी बेस्टो अच्छा खेलते हैं, उनका कैच पीछे भाग के बड़ा अच्छा सा पकड़ लेते हैं फाफ डुप्लेसी, वो विकेट मिलता है अली लॉकी फर्ग्यूसन को। और उसके बाद Rilee Rossouw, he was batting really well actually, और 27 गेंदों में 61 ये बनाते हैं। ये वैसे जो इन्वेस्टमेंट थी ये काम कर गई, वैसे इन्वेस्टमेंट इन पर भी बहुत हुई, 8 करोड़ का खिलाड़ी है ये, और 225 के स्ट्राइक रेट से चलते हैं। पर जब ये आउट होते हैं करण शर्मा की गेंद पर, और उसके बाद मतलब तब लग रहा था कि मैच गया, क्योंकि जीतेश शर्मा भी आते आउट हो जाते हैं, करण शर्मा 2 विकेटें चटका जाते हैं, जीतेश को आउट करते हैं, रूसो को आउट करते हैं। लियम लिविंगस्टन है सर, कैसे सर, क्या सर, मतलब कैसे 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 आ, ये काम जो कर रहे हैं अलग ही है भैया इनका तो आ, ये शून्य बनाते हैं, ये आउट हो जाते हैं, स्वप्निल सिंह इनको आउट कर देते हैं। और जो वो था शशांक का, का जो रन आउट था, ओए होए होए, Virat Kohli मतलब भागता है पहले तो 30-40 मीटर बड़ा अच्छी स्प्रिंट लगाता है, नीचे गिरता है, ठप करके एक हाथ से थ्रो मारता है डायरेक्ट डंडे पे। I mean that was in itself, मतलब वो कहते हैं ना प्ले ऑफ द गेम, वो उस तरीके का था। इट वाज एब्सोल्युटली स्टेलर. वो बताता है कि बंदा फिटनेस पे जितनी मेहनत करता है ना तो उसका ये नतीजा होता है, इसीलिए होते हैं वो यो यो टेस्ट, ये ये इसीलिए इसीलिए होते हैं। uh, उसके बाद तो to be very honest it was a gone case, मतलब उसके बाद जीतने का कोई चांस नहीं था और एक बड़े मार्जिन के साथ ये टीम हार जाती है। सिराज 3 विकेट ले लेते हैं, which is a good thing. Swapnil Singh 2 wicket लेते हैं, 2 विकेट लेते हैं लॉकी फर्ग्यूसन, और 2 लेते हैं करण शर्मा। uh, कुल मिला के एक तरफा मुकाबला ये हो जाता है और 60 रन से ये टीम जो है मुकाबला जीत जाती है। चलो ताली बजाओ सारे भाई Bengaluru के लिए, शाबाश, वेल डन Bengaluru, इन्होंने किया अच्छा काम। और अब थोड़ी सी शाम की कर लें बात।
हाँ जी, तो क्या लग रहा है, जीतेगी Gujarat या नहीं जीतेगी? मुझे लग रहा है ना, मैं कह रहा हूँ नहीं जीतेगी। आ, दूसरा सवाल है कि क्या 55 या 55 से ज़्यादा रन बना देंगे अपने आ, पहले 6 ओवर्स में? मुझे लग रहा है 55 भी नहीं बना पाएंगे लोग, आ, मुझे लगता है 55 बन पाएंगे। आ, तीसरा सवाल, क्या Gujarat 2 या 2 से ज़्यादा विकेट चटका देगी इन द फर्स्ट 6 ओवर्स? मुझे लगता है वो भी नहीं हो पाएगा, नहीं हो पाएगा, कुछ नहीं हो पाएगा, ऐसा मुझे लग रहा है। मतलब ये मेरी थॉट है, अपनी थॉट को मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, Probo पे इसका इस्तेमाल करता हूँ और जीते हुए पैसों को अनलिमिटेड विड्रॉ करता हूँ। Probo is an opinion trading platform, already आपको ये वाली बात अच्छे से पता है। आपको करना कुछ नहीं है, सिर्फ ऐप को डाउनलोड करना है, अपनी कैटेगरी को चूज करना है दिमाग के अनुसार, आसान से आसान सवाल के जवाब येस या नो में देने होते हैं और जीते हुए पैसों को आप अनलिमिटेड विड्रॉ कर सकते हैं, UPI, Paytm, Google Pay, all of that, you know that right. और सिर्फ कैश प्राइजेस नहीं है, you can win Mercedes Benz, Thar, car and plenty more. और जब लाइव मैच चल रहा हो उस समय भी आप खेल सकते हो। और ये वाले भाई साहब, ये देख लो इनको, देख लिया आपने इनको, ये जीते हैं, ये हमारे मेरे कोड से जाके ये जीते हैं। So these are the people जो मतलब हमारा जो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, जिससे अगर आप डाउनलोड करेंगे तो आपको मिलेंगे अप टू रुपीज फाइव हंड्रेड। ये भाई साहब ने किए थे और ये जीत गए, तो आप भी जीत सकते हैं। अपनी अक्ल का इस्तेमाल करना है, इन्वेस्ट वाइजली, प्ले सेंसिबली, ये बात मत भूलना मेरे यार। Indian T20 season opinion का इस्तेमाल करो, Probo करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में। मैच की बात तो करनी जरूरी है कि भैया क्या करना चाहिए, तो Shubman Gill की पहले बात कर लेते हैं, क्योंकि आ, इस टीम का इस बार हाल अच्छा नहीं रहा है, हाल बहुत बेहाल रहा है। And let's be fair, they haven't played good cricket. उसके बाद अगर आप ये जितने मैच आपने जीते हैं, I mean it's all right, पर ये भी थोड़ा सा फॉल फ्रॉम ग्रेस है कि एक साल आप फाइनल खेल जीतते हैं, दूसरी तरफ खेलते हैं, तीसरे साल एकदम से ऐसे हो जाते हैं। आपको याद आता है कि Hardik the captain, Hardik the batter, batter more more importantly, Shami the bowler, उनको जो आपने भरने का, जो स्थानों को भरने का प्रयास किया वो अच्छे से हो नहीं पाया। कुल मिला के गाड़ी चली नहीं है। अब उसमें एक ना चलने की एक प्रमुख वजह यह भी है कि Shubman Gill के ऊपर थोड़ा दबाव ज्यादा आया, बतौर बैटर बहुत दबाव आया, बतौर कप्तान बहुत दबाव आया, और बतौर बैटर शुरुआत तो फिर भी ठीक ठाक सी, लेकिन now is tapered off quite badly. और क्या हो रहा है और क्यों Shubman Gill आउट हो रहे हैं और बहुत बार लेग स्पिन के सामने आउट हो रहे हैं, ऐसा क्यों हो रहा है यार? आ, मैंने ये Insider किया, देखो जरा एक बार फिर आ जाओ वापस।
Shubman Gill की कर लेते हैं बात। और एक चीज़ तो बिल्कुल इस बात का एहसास हो गया है कि पिछला साल वो आउटस्टैंडिंग, पर ये वाला जो साल है अच्छा नहीं जा रहा है। इसके मल्टीपल रीजंस हैं जो हम बार बार डिस्कस करते हैं कि कप्तानी का प्रेशर भी है और बाकी सब लोग अच्छा नहीं कर रहे उसका प्रेशर भी है, तो भाई को थोड़ा अलग खेलना पड़ रहा है, ज़्यादा ज़ोर से मारना पड़ रहा है। और ऐसे में हमने एक और एक ट्रेंड नोटिस किया, लेग स्पिन के सामने ही स्ट्रगलिंग, मतलब कई बार आउट हो चुके हैं और कैसे आउट हो रहे हैं अगर इसमें आप देखेंगे तो आप पाएंगे ओ ओ there is a problem कि Shubman Gill सबसे बेहतर कब खेलते हैं। Shubman Gill सबसे बेहतर तब खेलते हैं जब आ, गेंद के पास जाएं और स्पिन के साथ या फिर स्पिन के अगेंस्ट भी जाना हो तो भी गेंद के पास जाएं, गेंद से दूर नहीं रहना उनको। गेंद के जितना पास जाते हैं, जितना सीधे बल्ले से खेलते हैं उतना वो बेहतर खेलते हैं। पर इस सीज़न हमने उनको बार बार गेंद से थोड़ा दूर करके, ऐसे करके थोड़ा सा बाहर की तरफ स्टेप आउट करते देखा। जब आप ऐसे स्टेप आउट करने लगते हैं बाहर की तरफ, लाइन आपकी थोड़ा दूर रखते हैं तो आप गेंद से दूर हो जाते हैं। ऐसे में स्लाइस होती है बॉल, बहुत बार हमने इनकी स्लाइस होते देखी। और दूसरी बात ये कि कई बार इन्होंने सीधा जाने की बजाय, मतलब जो कोशिश हमेशा ये करा करते थे कि सीधा मारे, इनफैक्ट इस बार फास्ट बॉलर्स को इन्होंने कई बार सीधे मारे, Kagiso Rabada comes to my mind, Avesh Khan comes to my mind, कि ये सीधे इस तरीके से शॉट मारते हैं तो बहुत अच्छा खेलते हैं। पर लेग स्पिनर को दो तीन बार इन्होंने इस तरफ मारने का प्रयास किया। एक तो आप गेंद से दूर जा रहे हैं और दूसरा आप अगेंस्ट द स्पिन वो लॉन्ग ऑन मिड विकेट की तरफ मारने की कोशिश कर रहे हैं, विच आई फील कि शायद उनको it doesn't come naturally to him, वो उनका खेलने का तरीका नहीं है, अंदाज नहीं है, और इस वजह से हमने गिल को और थोड़ा सा आउट होते देखा है। And it's not just limited, ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ लेग स्पिन के सामने की कहानी है, इनफैक्ट फास्ट बॉलर के सामने भी वो सिराज वाला डिसमिसल आपको याद आएगा कि जोर से गेंद को मारने का प्रयास, गेंद थोड़ी सी दूर रह गई है, बॉडी की शेप जो है खराब हो गई है, स्लाइस हुई और पॉइंट पे कैच आउट हो गए थे Bengaluru में। सो Shubman Gill Once again, maybe just what makes you special इसकी आप टेक्निकली uh, बहुत कॉम्पैक्ट है, बहुत अच्छे से खेलते हैं, uh, तो उसी के साथ अगर जुड़े रहेंगे uh, तो आई एम प्रिटी श्योर, क्योंकि फॉर्म कहते हैं ना टेम्परेरी है, गिल अपना क्लास है।
कैसा लगा? अच्छा लगा तो प्लीज़ बता देना। अब दूसरा जो खिलाड़ी मेरे पास फोकस में रहेगा, एक तो शुभमन रहेंगे रहेंगे, दूसरे मेरे साई सुदर्शन है। वो इस वजह से क्योंकि पिछले साल फाइनल में इन्होंने 90 प्लस रन बनाए थे। अब दो पारियां हो गई हैं जिसमें इन्होंने 30 से कम बनाए हैं, पर he is a damn good player और इन परिस्थितियों को अच्छे से पहचानते भी हैं, गेम को अच्छे से चलाते भी हैं। ये टीम तो वैसे भी सोचती नहीं है कि 200-250 बनाने, ये अपना चलते हैं 160 180 बन गए तो वी आर वेरी हैप्पी. और साई सुदर्शन के पास वो वाला गेम है, तो Sai Sudharsan will be my second player to watch player to watch out for. तीसरा खिलाड़ी सी राशिद का अच्छा नहीं चल रहा है यार। और राशिद एक तो चोट लग गई, उससे पिछले मैच में उनका सबसे मतलब महंगा ओवर हो गया, एक ओवर उनतीस रन जब विल जैक्स पीछे पड़ गए थे, तो उनका अच्छा नहीं चल रहा है। पता नहीं उनके शोल्डर सर्जरी, शोल्डर इंजरी के क्या हाल है, और इस टूर्नामेंट में भी इंजरी के बाद रिहैब करने के बाद आए थे, सो इट्स नेवर ईजी। तो उस दृष्टिकोण से जब मैं देखता हूं तो मैं यही कहता हूं कि यार आई मीन राशिद खान के ऊपर फोकस करना पड़ेगा, क्योंकि इस टीम में ना नहीं है कोई कोई दमदार प्लेयर ही नहीं है। अगर कोई दमदार प्लेयर ही नहीं लग रहा मुझे ना तो वो संदीप वॉरियर बहुत अच्छा कर रहे हैं, Mohit Sharma has has completely changed, मतलब उनका तो बहुत ही साधारण चल रहा है। आ, कभी वो स्पेंसर जॉनसन खेलते हैं, कभी जोशुआ लिटिल, चलो पिछली बार जोशुआ लिटिल ने तो विकेट चटकाई तो दैट्स फाइन, पर पहले अजमतुल्लाह उमरज़ई खेल रहे थे, उमेश यादव कुछ मैच खेले। This team hasn't really found any rhythm, so yeah Rashid Khan एक बार फिर। आ, दूसरे एंड पे कौन सी टीम है, वो है चेन्नई सुपर किंग्स, और जिन्होंने इस टीम को फाइनल में यहीं हराया था, लेकिन पहले मैच में हार का सामना भी करना पड़ा था। That was the first game of the previous season. तो ये जो टीम है, अब टॉस एक बार फिर महत्वपूर्ण रहेगा, और टॉस के अंदर भाई का हमारे टॉस जीतता नहीं है, of course his name is Ruturaj Gaikwad. Run बहुत बनाता है, बहुत अच्छा खेलता है, पर पर वो नहीं नहीं वो उसके टॉस जीतने का प्लान चल रहा है। सो आई रियली होप कि वो पहली बात तो वही खिलाड़ी है, बल्लेबाज के तौर पे बहुत फोकस रहेगा, क्योंकि अगर सामने टीम थोड़ी सी भी आपको बॉलिंग में लग रहा है कि फिफ्टी फिफ्टी है तो आप मैक्सिमाइज करना चाहते हैं, और इस टीम में ही इज द गाय, जिस तरीके की वो बैटिंग कर रहे हैं, ही इज द गाय. वो डैरल मिचेल दो खिलाड़ी अब थोड़ी सी रफ्तार पकड़ी है जिनकी गाड़ी ने। शिवम दुबे के दो लगातार गोल्डन डक्स हो गए हैं, तो अब मैं चाह रहा हूँ कि वो भी अच्छा करें। तो बैटिंग के अंदर I am looking at Ruturaj Gaikwad to begin with, और थोड़ी सी यहाँ आग भी लगी होगी कि यार मेरे को क्यों नहीं कंसिडर किया आपने वर्ल्ड कप में। सी मैंने भी अपनी टीम में नहीं रखा था, आई बी ऑनेस्ट, क्योंकि जगह नहीं बन पा रही बैलेंस के हिसाब से, जिस तरीके से अगर विराट कोहली, रोहित शर्मा जिस तरीके की टीम है तो वहाँ नहीं जगह बन पा रही थी। पर ट्रैवलिंग रिजर्व में हो सकते थे, आई बी वेरी ऑनेस्ट, वहाँ वो ज़रूर हो सकते थे, जो नहीं है। सो ऋतुराज गायकवाड़ मैं first player to watch out for. दूसरा मैं खिलाड़ी इस बार भी मैं एक्चुअली शिवम दुबे की तरफ जा रहा हूँ, क्योंकि Shivam Dube is that game changer, right. और अब दो मैच अगर जल्दी आउट हो गए तो इसका मतलब ये तो नहीं ना कि तीसरे में भी हो जाएंगे। तो Shivam Dube, Noor Ahmad, Rashid Khan and whatever fast bowling Gujarat इनकी तरफ करेगी, I think he is a very very important player, बहुत की प्लेयर है uh, जिनके ऊपर आप फोकस कर सकते हैं, करना चाहिए। uh, दीपक चाहर अभी भी नहीं है, पथिराना का मुझे पता नहीं है, I mean I am spending a lot of time in Delhi these days. वैसे तो आ जाऊंगा इस मैच के लिए, Commentary के लिए, टिकट मैंने बुक कर ली है, So that should be okay. पर मैं सोच रहा हूँ कौन सा बॉलर मैं पिक करूँ। एक बॉलर मैं पिक करना चाहता हूँ, Tushar Deshpande has great days, wow वाले दिन होते हैं, कभी हाउ वाले दिन होते हैं। इनका अगर वाव वाला दिन हो जाए तो ही इज एब्सोल्युटली आउटस्टैंडिंग। सिमरजीत ने पिछले मैच में बहुत अच्छी गेंदबाजी की थी। ग्लीसन महंगे हुए थे, पर ग्लीसन की तरफ चलता हूँ इस बार। इस पिच में थोड़ा उछाल होगा, इसमें थोड़ा सा पेस होगा, साइड बाउंड्रीज ठीक ठाक साइज की है। So I am going with Richard Gleeson. इस मैच में वो कैसा करेंगे वो देखने लायक बात होगी। He is one guy to watch out for, क्योंकि थोड़ी सी बॉलिंग कमजोर हुई है यार। अब वो मिचेल सेंटनर से आप अच्छी बॉलिंग करा लेते हैं, पर X factors have disappeared in this side. फिर चाहे वो नई गेंद से दीपक चाहर हो जो पावर प्ले में अच्छी करा करते थे, चोटिल हैं, या फिर डेथ के अंदर Matheesha Pathirana who is absolutely outstanding. इन दोनों का ना होना खल रहा है इस टीम को, खल रहा है। uh, पर आज के लिए वैसे मेरे पास इतना ही है। Probo का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, डू चेक इट आउट. और बताइएगा मैं आपका, आप हमें बताइएगा कि आपको हमारा Insider कैसा लगा और क्या क्या आप हमसे उम्मीद करते हैं वो भी जरूर बताइए। इंस्टाग्राम पे रील वील अपनी चेक कर लेना। अभिषेक के साथ हमने एक बड़ा अच्छा सा इधर उधर वहाँ पे डाला हुआ है जो कल के वीडियो में भी था। और Probo का link is in description. Invest wisely, play sensibly, ध्यान रखो अपना।